जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज क्लास dca का 25 नंबर है, जिसमें हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को सीख रहे हैं। तो हम यहाँ से स्टार्ट बटन में जाते हैं और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करते हैं। यहाँ से एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं और रेफरेंस ऑप्शन में जाते हैं। रेफरेंस में हम कैप्शन ऑप्शन तक पढ़ चुके थे। आज हम पढ़ेंगे मार्क लगाना, मार्क कैसे लगाते हैं और मार्क साइटेशन के बारे में, मार्क साइटेशन का क्या यूज़ करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम मार्क लगाना समझते हैं। मान लिया जाए कोई वर्ड लिखते हैं, for example equal to type किए R A N D bracket open और क्लोज, इंटर करेंगे। अब यहाँ से मान लिया जाए मुझे इस लुक वर्ड पे एक मार्क लगाना है, तो हम इस वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, मार्क ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्या कर देंगे, मार्क कर देंगे और क्लोज कर देंगे। तो इस वर्ड पे मेरा एक मार्क लग जाएगा कुछ इस तरह से। इसी तरह मान लिया जाए इस वर्ड पे भी मार्क लगाना है तो इस वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, मार्क ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मार्क कर देंगे, फिर क्लोज कर देंगे, तो इस वर्ड पे भी मार्क लग जाएगा। तो इस तरह से आप जिस वर्ड पे भी मार्क लगाना चाहते हैं उस वर्ड को सेलेक्ट करें, मार्क एंट्री पे क्लिक करें और यहाँ से मार्क का सिंबल, यहाँ पे मेन मार्क दिखेगा आपको, मार्क पे क्लिक करके और क्लोज कर लेना है। तो इस तरह से आप मार्क एंट्री लगा सकते हैं अपने पेज में। अगर इस मार्क एंट्री में ये जो एंड पॉइंट है इसे हटाना चाहते हैं, नॉर्मल करना चाहते हैं, तो होम में जाकर के हम मार्क एंट्री पे यहाँ पे शो एंड हाइड मार्क को हम क्लोज कर सकते हैं। तो ये डाटा आपको यहाँ से नहीं दिखेगा। तो यहाँ से आप दिखा भी सकते हैं, यहाँ से आप हटा भी सकते हैं। तो इसे बोलते हैं मार्क एंट्री करना, मार्क लगाना। अब यही देखते हैं हम लोग यहाँ पे मार्क कैप्शन का क्या यूज होता है कि अगर हम मार्क यहाँ पे लगाए हुए हैं, ठीक है, तो मार्क कैप्शन कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हमें करना क्या होगा कि इस वर्ड को हम डिलीट कर लेते हैं यहाँ से। फॉर एग्जांपल हम कुछ वर्ड लिखना चाहते हैं तो होम में जाते हैं और यहाँ से शो हाइड को भी क्लिक कर लेते हैं और हम यहाँ पे कुछ वर्ड लिखते हैं जैसे माउस, एक लिखे हम यहाँ पे एसएसडी जो कंप्यूटर से रिलेटेड है, और एक और हम वर्ड लिख लेते हैं यहाँ पे जैसे सीडी जो कंप्यूटर से रिलेटेड है। एक फ़ोन का नाम लिखते हैं वी आई वी ओ वीवो और एक ओप्पो। तो मैंने यहाँ पे दो फ़ोन का नाम लिखा और तीन कंप्यूटर से रिलेटेड वर्ड लिखा। अब हम इसे अलग-अलग पार्ट में मार्क करके बांटना चाहते हैं तो हम जाएंगे रेफरेंस ऑप्शन में और पहले एम एस वर्ड को यानी यहाँ पे सॉरी माउस को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे मार्क कैप्शन में। कैप्शन में जाने के बाद यहाँ जाएंगे हम कैटेगरी पे पहले। उसके बाद अगर कैटेगरी देखेंगे कि क्या इसमें मेरे पास कंप्यूटर और फ़ोन का कैटेगरी है, तो बिल्कुल मेरे पास कंप्यूटर का भी कैटेगरी और फ़ोन का भी कैटेगरी है। अगर नहीं है कैटेगरी तो कोई एक कैटेगरी को क्लिक करके और यहाँ पे नाम लिख करके हम रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया जाए टेन का नाम लिख करके हम यहाँ पे कोई रिप्लेस करके बना देते हैं, आ, जैसे एक बना देते हैं हम जैसे सी डी का, सॉरी एल ई डी का, तो एलईडी का हम यहाँ पे एक नाम बना दिए और यहाँ से रिप्लेस कर दिए तो यहाँ पे नाम हो जाएगा एलईडी और ओके कर लिए। तो इस तरह से हम कैटेगरी में जाकर के हम यहाँ पे कैटेगरी बना सकते हैं। लेकिन मेरे पास बना हुआ कैटेगरी है तो डायरेक्ट हम माउस को सेलेक्ट किए हैं, कैटेगरी में जाएंगे और यहाँ से हम कंप्यूटर को सेलेक्ट कर लेंगे।
और यहाँ से क्या कर लेंगे हम, मार्क कर देंगे और फिर यहाँ पे क्लोज कर देंगे। तो यहाँ पे कंप्यूटर का मार्क लग गया। फिर एसएसडी को सेलेक्ट करेंगे, मार्क साइटेशन में जाएंगे, यहाँ पे कंप्यूटर को ही सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पे मार्क करेंगे और यहाँ पे क्लोज करेंगे। फिर सीडी को सेलेक्ट करेंगे, मार्क साइटेशन पे जाएंगे, कंप्यूटर को सेलेक्ट करेंगे, मार्क करेंगे, देन क्लोज करेंगे। फिर हम वीवो को सेलेक्ट कर लेंगे, साइटेशन पे जाएंगे और यहाँ से वीवो फ़ोन होता है तो हम वीवो फ़ोन को सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर मार्क कर लेते हैं, फिर क्लोज कर लेते हैं। फिर ओप्पो को सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर मार्क साइटेशन में जाते हैं और यहाँ से ओप्पो फ़ोन होता है तो यहाँ से फ़ोन को सेलेक्ट करेंगे, देन मार्क पे क्लिक करेंगे और क्लोज पे क्लिक करेंगे। तो ये सारे चीज़ को मैंने मार्क कर लिए। अब मान लिया जाए यहाँ पे मुझे टेबल बनाना है तो कर्सर सब नीचे लाएंगे, टेबल पे जाएंगे, टेबल पे जाने के बाद सिर्फ ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड अलग टॉपिक हो गया और फ़ोन से रिलेटेड अलग हो गया। और यहाँ पे ये, ये जो डॉट वगैरह बना हुआ है इसे हटाना चाहते हैं तो होम पे जाना है और यहाँ से शो हाइड मार्क पे क्लिक कीजिएगा तो ये हट जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे रेफरेंस में मार्क ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं, मार्क साइटेशन का इस्तेमाल करते हैं। और टेबल बनाने के लिए हम यहाँ पे कैटेगरी वाइज अलग टेबल में दिखाना चाहते हैं पेज नंबर के साथ में कि कौन सा मार्क कहाँ पे लगा हुआ है, तो इसे हम दिखा सकते हैं रेफरेंस के टेबल के हिसाब से। अब मान लिया जाए कोई अपडेट करना है, जैसे ओप्पो के नीचे यहाँ पे मान लिया जाए मैंने कोई और वर्ड लिखा, जैसे यहाँ पे एलजी लिख लिया है फॉर एग्जांपल, और ये भी हम मोबाइल के अंदर डालना चाहते हैं तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद मार्क साइटेशन पे जाएंगे और इसे फिर हम फ़ोन सेलेक्ट करके मार्क करके यहाँ पे क्लोज कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको मार्क नहीं दिखेगा, तो इसके लिए इस वर्ड पे क्लिक करना है। जैसे फ़ोन है तो फ़ोन पे क्लिक करना है, अपडेट टेबल पे क्लिक करना है। अपडेट टेबल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एल जी ऑप्शन ऐड हो गया है, ठीक है। और यहाँ से होम बटन पे जाना है और यहाँ से आपको शो हाइड पे क्लिक करके इसे हाइड कर लेना है। तो यहाँ पे एल जी देखेंगे तो वो ऐड हो गया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, मेलिंग में मेलिंग सॉरी रेफरेंस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आपने पूरा रेफरेंस ऑप्शन को देखा और पूरा रेफरेंस ऑप्शन आप जो है खुद से एक बार प्रैक्टिस कीजिए और बनाइए। रेफरेंस ऑप्शन आपका ख़त्म हो गया है। हम नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे मेलिंग्स, मेलिंग्स को स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।